अब रहा मीलाद का, देखिए मीलाद का मनाना जो बनाया जिस अंदाज से बनाया गलत बनाया। आप अगर अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करेंगे तो कितने डीजे बन जाए, कोई हिला ऐसी कोई छिचोरापना नहीं होगा। कई वीडियोस आए हैं चार मीनार के। मुझे हैरत सबसे ये हो रही है कि अपन ठहर के बुरखे में ठहर के अपनी बेटी को नचा रहे हैं, पाँच साल की बेटी दस साल की बेटी को नचा रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि भाई उलमा क्या कर रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? अगर अम्मा बाबा खुद बच्ची को नाचने वाली बनाना चाह रहे हैं तो हम कैसे रोकेंगे उनको?
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रियासत अली ख़ान Bolta Telangana में आपका खैर मकदम करता हूँ। संडे फंडे से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस मनाने के तरीक़े तक हर बार बेबाकी से आगे बढ़ के बात करने वाले Moulana_Jaffer_Pasha Saab से आज हम बात करेंगे संडे फंडे से लेकर मिलाद का तरीक़ा मनाने तक। अस्सलाम वालेकुम मौलाना।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
मौलाना साहब, संडे फंडे जो फर्स्ट टाइम शुरू हुआ था वो टैंक बैंड पर हुआ था। जब टैंक बैंड पर हम लोग कवरेज करे थे तो वहाँ पे डीजे वगैरह कुछ नहीं था। फैमिलीज अपने फैमिलीज के साथ आ रहे थे, घूम रहे थे, फिर रहे थे, ट्रैफिक नहीं थी, घूम रहे फिर रहे, खा रहे पी रहे, चले जा रहे थे। लेकिन थोड़ा थोड़ा डेवलप होकर वो डीजे लेज़र शो में उसमें उसमें तब्दील हो गया। उसके ऊपर फिर वो चार मीनार पे आया। चार मीनार पे जब आया तो वो डीजे के साथ आया। इस पर आपका क्या कहना है?
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन कराम, मुझे अफसोस ये होता है कि अभी हमारे से सवाल जो किए गए कि डीजे बजाया जा रहा है, बच्चे नाच रहे हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि पहले जो स्टार्ट हुआ था हुसैन सागर पर, उस वक्त ना तो डीजे था और ना कोई ऐसे अमल थे। हम भी उससे खुश थे, चलो लोगों के लिए तफरीगाह है, एक मौका मिलता है कि इनको भी अपने घर वालों के साथ कुछ जाने का और कुछ तफरी मनाने का। मगर जब हैदराबाद में शुरू हुआ तो हमको वहीं से ये उम्मीद थी कि यहाँ ऐसा कुछ नहीं होगा, जैसे वहाँ नहीं हुआ था यहाँ भी नहीं होगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे ओल्ड सिटी में जब उन्होंने संडे फंडे शुरू किया तो माहौल अजीब नज़र आया। मुझे अफसोस तो ये हो रहा कि लोग सवाल तो कर रहे हैं लेकिन जवाब कोई देने तैयार नहीं है। हर कोई ये कह रहा है कि भाई ये प्रोग्राम क्यों रखा गया। तो मेरा सवाल ये है उन लोगों से कि आप ये प्रोग्राम रखते वक्त आपने क्या सोचा था और क्या आपने फैसला लिया था। और दूसरी बात यह है कि देखिए, इंतज़ामी उमूर में जो भी आगे बढ़ के काम करते हैं ये उनके ऊपर नहीं है ज़िम्मेदारी, बल्कि ज़िम्मेदारी तो उन माँ बाप पर है जो वहाँ ठहर के अपनी औलाद को नचा रहे थे।
आपको हैरत होगी, मैं वीडियोस मेरे पास कई वीडियोस आए हैं चार मीनार के।
आज आए
मुझे हैरत सबसे ये हो रही है कि अपन ठहर के बुरखे में ठहर के अपनी बेटी को नचा रहे हैं, पाँच साल की बेटी, दस साल की बेटी को नचा रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि भाई उलमा क्या कर रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? अगर अम्मा बाबा खुद बच्ची को नाचने वाली बनाना चाह रहे हैं तो हम कैसे रोकेंगे उनको? और याद रखिए, बच्चों को तरबियत करना माँ बाप का अमल होता है।
आप
आप अगर अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करेंगे तो कितने डीजे बन जाए, कोई हिला ऐसी कोई छिचोरापना नहीं होगा।
मेरे को
ये भी है अफसोस है कि आज हमारी पुलिस तो संडे फंडे बना दे दे रही, मगर चंद दिन के बाद डंडे भी शुरू ना कर दे। और हमारी पुलिस से कोई ऐसी कोई चीज़ ना उम्मीद नहीं रख, ना उम्मीद ही नहीं की जा, ना उम्मीद नहीं रहना है। ये आप सुन लीजिए, आज ये संडे फंडे कल जाके ऐसे बंडे बरसाएंगा कि पुलिस वालों में और हमारी नौजवानों में रस्साकशी होगी, आवारा गर्दी होगी, नशों के चीज़ें बिकेंगे, हत्ता ये कि बच्चियों को एक दूसरे को छेड़ना, एक दूसरों के साथ गलत रवैये इख्तियार करेंगे। और इसके बाद वही पुलिस जो आज आपको संडे फंडे बनाने की दावत दे रही, वही डंडे बरसाने लगेगी। और आपको मालूम है हैदराबाद में मौजूदा हालात में रोज़ एक कत्ल हो रहा है, किसी की मोहब्बत में, किसी के इश्क में, किसी के पैसों की वजह से, किसी न किसी उन्वान पे कत्ल हो रहा है। और ऐसे वक्त में ये संडे फंडे प्रोग्राम करने के बजाय अगर हमारी हुकूमत अगर ये चाहती कि अगर अवाम में शऊर बेदारी का कोई प्रोग्राम रखती और ये करती कि डॉक्टरों का माल एक बिठाती एक डॉक्टर्स को और वहाँ टीवी पे अपने नशर करती पर्दा लगा कर कि देखिए अपने अंदर अवेयरनेस पैदा कीजिए, आप अंदर अपने जो जो कमज़ोरियाँ उसको दूर कीजिए। और आज हमारे को तालीम की ज़रूरत है, हमको तफरीगाहों की ज़रूरत नहीं है। आज हमको हमारे माशरे में बच्चों को नौकरी की ज़रूरत है, संडे फंडे की ज़रूरत। रहा मीलाद का, देखिए मीलाद का मनाना जो बनाया जिस अंदाज से बनाया गलत बनाया।
अब ज़रूरत नहीं है।
और ये भी बात याद रखिए, नाचना गाना मेरे रसूल का पसंदीदा कोई अमल नहीं था। और ये भी नहीं है कि हमारे रसूल की खुशी मनाने के लिए जो कुछ हम करे हैं। मेरे को अकबर साहब की एक तकरीर बहुत पसंद आई परसों, उन्होंने अकबर साहब ने बड़े साफ अंदाज में बयान किया कि भाई अगर ये तुम ये पैसे जो इसमें खर्च रहे हैं तो तुम अगर कौम के लिए कोई तालीमी इदारे में दे, तालीम उनका दे, कोई बच्चों को मेडिकल में फ़ीस मिलती है, फ़ीस नहीं है, आप वो पैसों से मेडिकल में फ़ीस दिलाए। आज बच्चियों की शादियां नहीं हो रही है जोड़े की रकम की वजह से, अगर आप किसी के जोड़े की रकम का जहेज़ का इंतज़ाम कर दें, बहुत अच्छी बात उन्होंने कही। मगर मेरे को अफसोस ही होता है, हम जब ऐसी बातें करते हैं तो लोग खफा हो जाते, इनको मोहब्बत नहीं है। अरे मियाँ, मोहब्बत बताने के अंदाज होते, और हम जो मोहब्बत बताते हैं हमारे रसूल की सीरत पर अमल करके बताना चाहते हैं, ये नहीं कि नाच कूद के हम मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि हम लोगों का काम ये नहीं है कि हम लोगों को नाचने से मना करें। पुलिस का काम है, पुलिस ये डीजे बताने वालों को पहले अंदर करना। आप साइलेंसरों को ले आके पूरे बुलडोज़र चला दिए, डीजे बजाने वालों को आप क्या करें? आप फिर ऐलान कर रहे हैं डीजे नहीं बजेगा, फिर डीजे बज रहा, फिर आप इधर भी नहीं, आप एक तरफा मैं नहीं कह रहा हूँ, दूसरी तरफ उनके जुलूस निकलते हो डीजे जा रहा। आप एक तरफ अपने या ऐलानात करते, दूसरी तरफ दोनों लोगों को हर एक को डीजे बजाने की इजाज़त देना। तो मैं इनका सख्त मना यानी उसकी मजम्मत करता हूँ। और ख़ुसूसन ये संडे फंडे जितने कामा आगे होने वाले हैं, अगर कल कुछ होगा तो हमारे पुलिस वाले और हमारी हुकूमत इसकी ज़िम्मेदार होगी। इसलिए मैं हुकूमत से मुतालबा करूँगा कि इसके बजाय आप ऐसा कुछ अमल कीजिए कि लोगों के फ़ायदे के लिए हो। हाँ, तफरीका बनाइए, मगर ये डीजे ना लगाइए, ये बैंड बाजे ना बजाइए। हाँ, आने दीजिए तफरियों को।
तो आपका बोलने का मतलब है कि खाली अगर डीजे बर्खास्त कर दिए, नाच गाना बर्खास्त कर दिए, तो जैसा कि हम लोग सर्वे करें तो लोग बोल रहे थे कि छोटे दुकान वाले भी खुश थे, लोग तफरी करने रहे तो फैमिलीज़ के साथ आ रहे थे, ज़रा घूमने फिरने चहल पहल, टैंक बैंड पे भी, चार मीनार पे भी लोगों का ये बोला था। लेकिन सिर्फ एक डीजे मौजू बना हुआ है कि डीजे नहीं चाहिए, मौसीकी नहीं चाहिए।
लफ्ज़ कोई भी अमल ऐसा ना हो जिससे हमारी औलाद बर्बाद हो, समझे ना आप। अब आप जैसा फरमाए, तिजारत करने वालों का फ़ायदा हो रहा तो हमारे को भी खुशी होगी, और उसमें ज़्यादा ताजिर अब लोग जो है वो ये, ये आपके लॉकडाउन की वजह से बेरोज़गार हो गए हैं। मेरे एक साथी ने कल ही बताया मुझे कि वो एक साहब उनके महल्ले में रहते थे, वो कोई काम करते थे, मगर ये दिनों में उन्होंने टोपियाँ लेकर फ़रोख्त किया और टोपियाँ अच्छे बिके, तो बेचारों का रोज़गार भी हो गया। मगर मेरे जहन में सिर्फ ये है कि हुकूमत बैंड बाजों से परहेज़ करे और ये नाच गाना करने वालों को सख्ती के साथ मुमानियत करें। नशे की चीज़ें भी बिकने वाली है वहाँ, उसको भी अपन नज़र रखें।
नशे की चीज़ों पे तो Anjani_Kumar साहब बहुत सख्ती से जा रहे हैं और काफ़ी बड़े पैमाने पे गांजा, गोलियाँ वगैरह पकड़ रहे हैं। और रही बात डीजे की, अगर डीजे वगैरह नशे की चीज़ें रोक दिए तो आपका कहना है कि तिजारत वालों को, छोटे कारोबार वालों को फ़ायदा होता है और ये संडे फंडे मंडे सादगी से और अच्छी दिल बहलाने के तरीके से मनाए जाए।
देखिए, मैं इस, उसकी इजाज़त देता हूँ, क्योंकि हमारी कौम में तफरी गाह को जाना बड़ा आसान हो गया आजकल। घर में खाने को कुछ नहीं है मगर तफरी करने के बड़े ख्वाहिशमंद हैं।
और इसी तरीके से अपने घर में मैं बम्बई में देखकर हैरान होता था कि एक ख़ातून बहुत बन संवर के निकलते थे, तो मैं समझता था कोई ग्रेड बड़े ऑफिसर हैं इन्हों। मगर एक वक्त इत्तेफाक ये हुआ कि मैं जिस घर में रहता था वो साहब बताए कि ये जो सामने से जा रहे हैं ये कोई ऑफिसर नहीं है, बल्कि इन्हों मामूली दुकान पे काम करते हैं। बोले आप महिला इतना भी या कपड़ों का इनको देख के मैं तो ऑफिस पे कोई काम करते समझा। तो बेचारों ने मुझे जब उनका घर बताया तो मैं बोला इस घर में से इन्हों निकल रहे हैं। तो हमारे पास यही हो गया आजकल, दिखावा ज़्यादा हो गया, खाने को खाना नहीं है, रहने को जगह बराबर नहीं है, मगर अपने आप को पेश करने में हम लोग कोई पीछे नहीं हट रहे। और एक बात यह देखिए, नशा हमारे पास सिर्फ समझ लीजिए हमारे लोगों में जहन में है कि नशा आपके नशावर चीज़ों से, ये नशा नहीं है। मैं तो कहता हूँ आजकल हमारे नौजवानों को जो नशे चढ़े हुए हैं, ये बेकार बातों करने का नशा, आवारा गर्दी का नशा, मोबाइलों का नशा, और ये सब नशे हैं, समझे आप।
जी जी बराबर
ये पूरे नशों को हमारी हुकूमत तवज्जो दे। आजकल देखिए आप मोबाइलों के लिए कत्ल हो जा रहा है।
बराबर
हाँ, आजकल हमारे मोबाइलों के लिए बच्चियों में कैसे कैसे तस्वीर भेज दे रहे हैं कि शर्म आ रही है तस्वीरें देख के।
बराबर बराबर।
ये सब चीज़ों को पहले तो माँ बाप का सबसे बड़ा इसमें किरदार हो।
मैं जैसा कि देखता हूँ कई उलमा मशाइखीन के तकरीरें व्हाट्सएप पे मैं भी देखता हूँ कि खीर पूरियाँ बनाना, वो बनाना, ये खाना वो खाना, ये सब चीज़ें बोलते हैं। लेकिन जो खीर पूरियों पे फातिहा दी जाती, जो खीर पूरियाँ खाने की बात करती, वो असल खाना किस मौजू पे लेकर आना, ये खाना वो जो चीज़ बन रही वो हलाल पैसों से या हराम पैसों से, ये चीज़ के ऊपर तो नज़रअंदाज है और कोई उलमा मशाइखीन का इस पर बात होती नहीं।
देखिए, मैं तो एक बात का ख्याल हूँ, अगर आप अपने जेब से चने भी देंगे तो मेरे रसूल के पास वो भी अजीज़ है। चुनाचे एक वाक़या हमारे ख़ुद एक बुज़ुर्ग बता रहे थे कि सरकार की मोहब्बत में उन्होंने चने तकसीम किए तो ख्वाब में वो चने लेके सरकार नोश फरमा रहे थे। तो अल्लाह के पास, रसूल के पास और हमारे बुज़ुर्गों के पास चंदे की दावत तो है ही नहीं। ये गले पकड़ पकड़ के उसूल कर लेके महल्ले वालों को खिला रहे हैं, ये जायज़ ही नहीं है खाना। अच्छा, फिर आप पैसे ले रहे हैं, किससे ले रहे हैं? हाँ, एक मजबूर से लेके आप दावत कर रहे हैं, क्या ज़रूरी है? दूसरी बात, एक हराम पैसे जुआ खेलने वाले से पैसे लेके आप उसमें मिला दिए, पूरा खाना जो है हराम हो गया।
बराबर
पेशाब का एक खतरा जैसा पूरे पानी को ख़राब करता, वो उनका एक रुपया पूरे खाने को ख़राब कर देता।
बराबर बराबर। तो लोगों की ये सेंस जारी नहीं है कि गलीस पैसा कोसा है, अच्छा पैसा कोसा है, वैसा तो सोच रहे नहीं, लेकिन फिर खाली दावत कर देना, खा लेना, खिला लेना।
देखिए
कई को बोले तो कई ऐसे दावतों में मैं माफ़ी चाहता हूँ, ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, कई ऐसे दावत हम लोग देखे हैं जहाँ पे दूसरे बड़े जो सरपरस्त रहते, रहबर रहते, जो दीन की बात करते, उन लोग भी वो दावत में दिखते।
देखिए, मैं अपनी बात कह सकता हूँ।
हाँ बराबर बराबर
मैं तो आपको हैरत होंगी, मैं किसी दावत में शरीक नहीं होता। और दूसरी बात, मैं ये कोशिश करता हूँ कि जो खाना कहाँ पकाया जा रहा है तो मैं मालूम करता हूँ कि गाँव को भी जाता हूँ मैं तो वहाँ घर पे जाके पूछता हूँ भाई ये क्या काम करते हैं, वरना मैं अपना टिफ़िन लेके खा लेता हूँ। मैं अपना साथ टिफ़िन रखता हूँ। मैं गाँव को जाता हूँ तो मदरसे में ठहरता हूँ तो मदरसे का नहीं खाता बल्कि अपना खाना खा के आता हूँ वहाँ से। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे उलमा परहेज़ करते होंगे, नहीं बोल के नहीं, मगर उनको इल्म में होगा। अगर उनके इल्म में ला जाए एक पैसा गलत है तो शायद वो लोग भी इससे एहतियात करेंगे।
आपकी बेबाकी को सिर्फ शहर हैदराबाद ही नहीं लेकिन हैदराबाद की जो गैर ममालिक में रहते वो सब लोग आपकी उसको सलाम करते। तो मौलाना साहब, अब ये जैसा कि आपने बेबाकी से बोला कि संडे फंडे अगर नहीं ख़त्म करेंगे तो हम हुकूमत का तख्ता पलट के रख देंगे, क्या ये मिलाद के जलसे में जो तरीक़ा है मनाने का, क्या आप उसको भी चैलेंज करके रोक सकते हैं मौलाना?
मैं चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं है इस वक्त, क्योंकि असद भाई हमारे आ, क्या नाम हमारे अकबर साहब ने ही बहुत अच्छी बड़ी बात कह दी है और समझदारों के लिए बहुत बड़ा इशारा उन्होंने दिया है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर वाकई ये अमल हम जारी कर देंगे तो ये हक अदा होगा अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का।
तो नाज़रीन, ये थे Moulana_Jaffer_Pasha Saab। आप अपने दोस्त रियासत अली ख़ान को दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।